हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त केवी और मैं आज आपको Share market के पूरे दिन की हाईलाइट के बारे में बताना चाहूँगा। और ये मैं इकोनो द इकोनॉमिक्स टाइम की एक वेबसाइट पे आया हूँ, इसमें आज पूरे दिन Share market में क्या हुआ, किसकी वजह से क्यों Share market गिरा और कल ट्यूसडे के दिन Share market कैसा रहेगा, इस सब की लेटेस्ट न्यूज़ में इस चैनल पे और आज पूरे दिन Share market का जो हाईलाइट हुआ उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो में। तो मेरा वीडियो देखने के पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो जिस Stock market से उसका हाईलाइट देखनी है तो निफ्टी ने आज क्या किया है, फॉर्म किया है लॉन्ग नेगेटिव कैंडल। आज निफ्टी ने लॉन्ग नेगेटिव कैंडल बनाया है। तो चलो जानते हैं पूरे दिन क्या हुआ। तो <clears throat> नौ पंद्रह से देखेंगे तो चलो, तो सुबह नौ और नौ पाँच को प्री ओपन सेशन हुआ, जिसमें सेंसेक्स स्लिप हुआ डेढ़ सौ पॉइंट और निफ्टी भी अठारह हज़ार दो सौ पचास से नीचे ओपन हुआ। उसके बाद उसका जो ओपनिंग बिल हुआ नौ पंद्रह को, तब सेंसेक्स तीन सौ पॉइंट तक गिरा और निफ्टी भी अठारह हज़ार दो सौ पचास से के लेवल के नीचे खुला। इजी प्लानर ने बीस परसेंट तक की रैली बना दी और नायका की नायका में तीन परसेंट तक गिरा। तो ये इजी प्लानर का मैंने तो कल किस दिन में, प्रीवियस दिन में वीडियो भी बनाया था परसों, तो उसमें भी मैंने बोला था ये शेयर ऊपर तक जाएगा। तो देखिए आज इजी प्लानर में बीस परसेंट तक की हमें तेज़ी को देखने को मिली। उसके बाद जो टाटा स्टील पीएनबी वो मोस्ट एक्टिव स्टॉक रहे एनएसई में। नौ उन्नीस को ये स्टॉक आई, जो टाटा स्टील जो पीएनबी बैंक है और वो एक्टिव स्टॉक रहे। उसके बाद आज बैंकिंग स्टॉक भी सबसे वो देखने को मिला। फिर उसके बाद ये जो सेंसेक्स क्या हुआ, नौ तैंतीस को साढ़े चार सौ पॉइंट तक गिर गया, उसके साढ़े चार सौ पॉइंट तक गिर गया। और ये दस stocks ने मॉर्निंग में गेनिंग देखने को मिली, जिनकी Timken India, Bank of Maharashtra, UCO Bank, K I C L, Rechia Magnesita, A I Engineering, Indian Energy, Finolex Cable, Indian Overseas Bank, Great Eastern Company, इसमें हमको देखने को मिली। उसके बाद आज आज ही के दिन आर्कन केमिकल का आईपीओ लिस्ट होने वाला था, तो वो ग्यारह परसेंट की प्रीमियम पे लिस्ट हुआ। उसके बाद क्या हुआ, द शॉर्ट कवरिंग रैली हुई, उसमें शॉर्ट कवर हुआ, उसमें क्लो एक ओवर में बॉट हुआ सम चेयर फ्राइडे को, बट उसकी एबिलिटी नहीं दिखने बोली और सेंसेक्स अठारह हज़ार तीन सौ पचास पे क्रॉस हुआ, फिर फिर से गिरा। फिर इंडिया ने क्या किया, जो अपनी एक्सपोर्ट ड्यूटी थी स्टील पे, उसको मैं उसमें रिमूव दी, उसकी वजह से थोड़ा अच्छा देखने को मिला मार्केट। फिर आज तो पूरे IT share में हमको भारी गिरावट देखने को मिली, जिसमें Precision System, Cyient, Talent Technology, Coforge, Larsen Toubro, Infotech, Mindtree, Tech Mahindra, Tata Consultancy, Infosys, Wipro, सब में हमको गिरावट देखने को मिली। उसके बाद टोक्यो जो टोक्यो का जो शेयरेज है वो भी हमें प्री हॉलीडे ट्रेड में देखने को मिला। फिर जो गवर्नमेंट ने क्या किया, हिंद और कॉपर, हिंद कॉपर में डिसइन्वेस्टमेंट को होल्ड कर दिया। इकोनॉमिक्स टाइम की वेबसाइट पे डेटा हमको देखने को मिला है। उसके बाद गोल्डमैन की एक रिपोर्ट आई, गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट आई जिसमें उसने बताया कि 2023 में इंडिया की जो ग्रोथ है वो स्लो हो जाएगी। ये न्यूज़ की वजह से आज मार्केट में ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, क्योंकि उसने अब जो गोल्डमैन सैक्स है उसने एक्सपेक्टेड किया इंडिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो स्लो हो जाएगी 5.9% नेक्स्ट ईयर 2023 में, और एस्टिमेटेड की 6.9% ग्रोथ ये 2022 में, जो बूस्ट किया from the post Covid reopening fads की वजह से और मॉनेटरी टाइटिंग भी ऑन डोमेस्टिक की वजह से आज हमें ये इस न्यूज़ की वजह से मार्केट में गिरावट देखने को मिली। जो देख सकते हो global equity strategy Goldman Sachs says bear market is not over. उसने बोला कि अभी तक मंदी का दौर मतलब बियर मार्केट ख़त्म नहीं हुआ है, गोल्डमैन की ये रिपोर्ट आई थी, उसकी वजह से आज मार्केट में देखने को मिला। फिर क्या किया, ये आरती इंडस्ट्री और दुबे फर्टिलाइजर्स ने ज्वाइन हैंड किया ये 8000 करोड़ का नाइट्रिक एसिड सप्लाई अरेंजमेंट के लिए। उसके बाद आज यूरोपियन मार्केट भी स्टॉक का जो स्लिप है वो स्लिप हुआ, क्योंकि उस चाइना में जो कोविड की जो कंडीशन है उसकी वजह से यूरोपियन मार्केट में स्लो देखने को मिला। फिर इंडियन ओवरसीज़ बैंक ने अपॉइंट किया संजय विनायक मुदालिया को एज ए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर तीन साल के लिए। फिर जब सेंसेक्स, फिर जब share market का जब क्लोजिंग बेल हुआ उसमें जो सेंसेक्स है वो 590 पॉइंट चौपी की ट्रेड देखने को मिला, मतलब गिर गया और निफ्टी भी 18,200 के लेवल से और नीचे बंद हुआ। पीएनबी जो पंजाब नेशनल बैंक है उसने चार परसेंट का जंप लगाया और नाइक नायका जो का जो शेयर है वो पाँच परसेंट तक गिरा गिर गया है। निफ्टी ने स्टार्टेड किया था lower following a week global cue की वजह से रिमेन और पूरे दिन वो साइड वे रहा ड्यूरिंग अ डे और one on the lower lower end it slipped toward the previous swing high अठारह हज़ार सौ से वो भी थोड़ा नीचे रहा। ये जो ट्रेंड है टुक अ बीट अ वीक है, राउंडिंग फॉर्मेशन कर रहा है डेली टाइम फ्रेमवर्क को और बियर इस क्रॉस ओवर कर रहा है आरएसआई को और नेगेटिव डाइवर्जेंस बढ़ा रहा है। और गोइंग फॉरवर्ड जो अठारह हज़ार सौ में का जो प्रोवाइड है वो इमीडिएट सपोर्ट है जो इंडेक्स को ड्रिप डाउन कर देगा सत्रह हज़ार सात सौ पचास के लेवल पर और हायर एंड पर उसको रजिस्ट करेगा विजिबल अठारह हज़ार दो सौ या अठारह हज़ार चार सौ पचास के लेवल पर। फिर बात करें तो एक दूसरा एक बैंकिंग में न्यूज़ आया है, एस एन पी ने अपग्रेड किया है एक्सिस बैंक को बी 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 माइनस से बी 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 प्लस तक का और उसके आउटलुक को स्टेबल बताया, मतलब कल ये एक्सिस बैंक का शेयर बढ़ेगा, तो आप भी अगर लेना चाहते हो ये intraday में तो एक्सिस बैंक का शेयर ले सकते हो। फिर अदानी ग्रुप क्या करेगा, तो अदानी ग्रुप की एक न्यूज़ आई दिन में, तो चार सौ तिरानवे करोड़ का ओपन ऑफर करेगा एनडीटीवी को, स्टार्ट करेगा ट्यूसडे से, मतलब कल के दिन से वो हाँ ओपन ऑफर वो करेगा। उसने प्राइस बैंड है वो भी फिक्स कर ली है, कितनी दो सौ चौरानवे रुपये पर शेयर की प्राइस बैंड फिक्स की है।
और एक न्यूज़ आया है, जो लाइट हाउस है उसने नायका का शेयर सेल कर दिया है। उसके पास 335 करोड़ के जो शेयर थे उसने वो ब्लैक डील में शेयर कर दिए हैं। और आज रात को जब S and P five hundred and Nasdaq open हुआ तो वो भी आज रेड में उसको ओपन हुआ है, क्योंकि जो कोविड की चाइना में जो कोविड के केसेस है और भी हायर होने की जाने हायर हो रहे हैं, उसकी वजह से आज हमको उसमें गिरावट देखने को मिली है। तो कल की बात करें तो कल क्या हो सकता है, तो कल की बात में तो हेडलाइन और इक्विटी इंडेक्स है निफ्टी, उसने क्या किया है, नेगेटिव कैंडल बनाया है अपनी डेली चार्ट पे, और इसकी वजह से वो वो ऐसा इंडिकेट करता है कि वो डाउनवर्ड में निफ्टी जो है डाउनवर्ड में करेक्शन में जाएगा और मार्केट में करेक्शन हमें देखने को मिल सकती है। आइए जो इंडेक्स है अपना लोअर हाई बनाया है डेली स्केल पे लास्ट तीन ट्रेडिंग सेशन तक, और नाउ इट हैज़ क्रॉस करेगा, और अगर आप इसको क्रॉस करके और होल्ड रख सकते हो तो अठारह हज़ार दो सौ या अठारह हज़ार दो सौ पचास के जोन पे आप होल्ड करके रख सकते हो। और ये जब ऊपर तक जाएगा तो वो अठारह हज़ार तीन सौ पचास के लेवल और उसके बाद अठारह हज़ार चार सौ चौवालीस के जोन पर वो जा सकता है। और उसका जो सपोर्ट है वो अठारह हज़ार अठासी और सत्रह हज़ार नौ सौ पचास का जोन का उसका सपोर्ट है। ये किसने बोला है? ये बोला है मोतीलाल ओसवाल के चंदन तापरिया ने ऐसा स्टेटमेंट दिया है। और ऑप्शन डाटा की बात करें तो उसने जो ऑप्शन डाटा में सजेस्ट किया है उसकी जो बॉर्डर ट्रेडिंग रेंज है वो अठारह हज़ार से अठारह हज़ार छः सौ की जोन की बताई है, और इमीडिएट जो ट्रेडिंग रेंज है अठारह हज़ार अठारह हज़ार सौ की जोन पे लेवल पे है। मतलब आप भी अगर एफ एन ओ खेलते हो तो ये जोन के बीच में आप वो अपनी कॉन्ट्रैक्ट को परचेस कर सकते हो, बाई और सेल कर सकते हो। और आप intraday ले रहे हो तो आप ये जो मोतीलाल ओसवाल ने जो बोला है उसके चंदन तापरिया ने, इस जोन में आप खेल सकते हो intraday में, फिर भी आपको तो भी आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। तो मेरी इस ऐसा ही वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए एक्सप्लोर के भी को। और मैं आप, आपको हर रोज़ एक ये share market के हाईलाइट बताता रहूँगा। Thank you friends.